हाय गाइस, जैसे आप सभी को पता है कि रिस्पॉन्सिव स्टाइलिंग हमारे डेवलपमेंट में एक काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्टर है। तो इसके लिए आपको पता है कि एक टाइम के बाद हमारा कोड का फ्लो ना ऑफ कोर्स चेंज हो जाएगा, जबकि जैसे कि आप अचानक से आप मोबाइल डिवाइस पे स्विच हो रहे हो तो कोई ना कोई स्टाइलिंग आपकी इस तरह से चेंज हो जाएगी कि आपको कोई और स्टाइलिंग की एक्शन वहाँ पे ट्रिगर करना ही पड़ेगा। तो वो सब चीज़ें करने के लिए आता है एक कॉन्सेप्ट जिसका नाम है मीडिया क्वेरीज। तो चलिए उसको देखते हैं। ठीक है, तो डिस्कस करते हैं मीडिया क्वेरीज क्या है। तो जैसे कि आपको पता है, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ मीडिया क्वेरीज और फिर इनके फैक्टर्स के बारे में बात करता हूँ। तो मीडिया क्वेरीज क्या है? मीडिया क्वेरीज सीएसएस का दिया हुआ एक फंक्शनलिटी है ताकि हम अपनी रिस्पॉन्सिव स्टाइलिंग कर सके। बेसिकली जब भी हमारा जो व्यू पोर्ट चेंज होता है, जब भी हमारा डिवाइस चेंज होता है, तब हमें कुछ ना कुछ ऐसी स्टाइलिंग ट्रिगर करनी पड़ती है जिसके कारण हमारी डिज़ाइन रिस्पॉन्सिव रह सके। क्योंकि हो सकता है कि आप कुछ फ्लेक्स बॉक्स वगैरह भी यूज़ करते हो, लेकिन उस पॉइंट ऑफ व्यू से वो बॉक्स बड़ी या छोटी लग जाए, तो हमें कुछ एक्सटर्नल स्टाइलिंग ट्रिगर करने के लिए मीडिया क्वेरीज की हेल्प लेनी पड़ेगी। तो यहाँ पे मैं पॉइंट लिख देता हूँ basically for responsiveness. For responsiveness, इस Responsiveness का ही नहीं, मीडिया क्वेरीज का और भी काफ़ी सारे यूज़ केस हैं, लेकिन यहाँ पे सीएसएस में हम यूज़ करने वाले हैं इसको मेजरली टारगेट करने के लिए, इसको रिस्पॉन्सिव बनाने के लिए बेसिकली टारगेट। तो यहाँ पे हम टारगेट करेंगे हमारे डिवाइस के व्यू पोर्ट्स को, राइट। हम टारगेट करेंगे हमारे डिवाइस के व्यू पोर्ट्स को। तो मैं बता देता हूँ ऐसी चीज़ें कब कब हो सकती हैं। फॉर एन इंस्टेंस, यहाँ पे एक साइट है मेरे पास जिसका नाम है बूटस्ट्रैप। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो इनकी स्टाइलिंग काफ़ी बढ़िया है, राइट। अगर मैं यहाँ पे राइट क्लिक, राइट क्लिक करूँ और फिर इंस्पेक्ट करता हूँ, ठीक है, तो फिर आप देख सकते हो यहाँ पे मैं जाके अपनी मोबाइल डिवाइसेस वगैरह पे मैं यहाँ पे अपनी विड्थ वगैरह चेंज कर सकता हूँ, राइट। तो यहाँ पे देखता हूँ कि ये अभी मैं ऊपर मेरा होवर करने पे यहाँ आ रहा है लैपटॉप 1024 पिक्सल। तो बेसिकली डेस्कटॉप पे ये इसकी स्टाइलिंग ऐसी रहेगी। अगर मैं इसको छोटी कर देता हूँ, मतलब यहाँ पे क्लिक करने पे ये मोबाइल वर्जन पे आ गई, तो मैं यहाँ पे पहले टैबलेट पे कर लेता हूँ, तो डिज़ाइन थोड़ी ज़्यादा ऑल्टर नहीं हुई, थोड़े हद तक इसने बैलेंस कर लिया अपने यूनिट्स ऑफ फ्लेक्स बॉक्स वगैरह की चीज़ों से, इसने थोड़ी बहुत Responsiveness हैंडल कर ली। लेकिन जैसे ही ये मोबाइल में एंटर करता है, हमने देखा यहाँ पे टॉप में जितने भी सारे एलिमेंट्स थे वो सारे डिसअपियर हो चुके हैं। क्यों? क्योंकि उनके लिए जगह नहीं थी। मैं फिर से बताता हूँ, यहाँ पे इतनी जगह थी, लेकिन जब मैं मोबाइल पे स्विच करता हूँ तो जगह कम होने के कारण कुछ एक्सटर्नल स्टाइलिंग हमें इंसर्ट करना पड़ता है, जिसके कारण ये क्लीन लग सके। तो यहाँ पे अभी मैं ये फंक्शनलिटी इन्होंने क्या किया, यहाँ पे एक अलग स्टाइलिंग लिख दी, यहाँ पे हैमबर्गर का सिंबल, तो यहाँ पे इन्होंने इस जगह पे ऐसी स्टाइलिंग बना दी कि इस जगह इंसर्ट हो जाए, जब भी क्लिक करोगे सारे ऑप्शंस दिखा देगा। तो ये वाली फंक्शनलिटी होगी। तो इन्होंने, इन्होंने भी बड़ी से बड़ी साइड भी मीडिया क्वेरीज का यूज़ करती है अपने प्लेटफॉर्म को रिस्पॉन्सिव बनाने के लिए, राइट।
तो ये हमने देख लिया। अभी हम हम जानते हैं मीडिया क्वेरीज के ऊपर थोड़ी सी डिस्कशन कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आया मैं अपनी नोटबुक पे और फिर यहाँ पे हम बनाते हैं बेसिकली पहले बात करते हैं सिंटैक्स के ऊपर। हमने ये बात तो क्लैरिफाई कर लिया कि मीडिया क्वेरीज है Responsiveness और फिर अपने व्यू पोर्ट्स को टारगेट करने के लिए, राइट। मैं क्या करता हूँ, मैं अपने व्यू को इस तरफ ले आता हूँ, मैं अपने व्यू को इस तरफ ले आता हूँ और फिर अभी चालू करते हैं। तो यहाँ पे जैसे कि आपको पता है यहाँ पे हो गया मेरा Responsiveness के ऊपर टॉक हो गया और फिर टारगेटिंग व्यू पोस्ट। अभी सिंटैक्स के ऊपर बात करते हैं। मीडिया क्वेरीज बेसिकली एक कीवर्ड होता है मीडिया करके, ये कहाँ पे आएगा, ये हम कहाँ पे लिखेंगे, ये बेसिकली सीएसएस के फाइल्स में ही लिखेंगे। हम लिखेंगे इनको बॉटम मोस्ट। ये हो गया हमारा मीडिया का कीवर्ड, ये पोर्शन है एक कीवर्ड, ये पोर्शन है एक कीवर्ड। और फिर नेक्स्ट हम क्या लिखेंगे स्पेस में, मीडिया का टाइप। यहाँ पे हम लिखेंगे मीडिया टाइप कि कौन सा मीडिया होगा, क्या ये स्क्रीन है या फिर प्रिंट है या फिर क्या है। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, अभी के लिए मैं यहाँ पे लिख देता हूँ स्क्रीन, यहाँ पे लिखता हूँ स्क्रीन। उसके बाद आएगा एक ऑपरेटर जो कि है एंड, जो कि है एंड। एंड बेसिकली एक ऑपरेटर है कि आप कुछ कंडीशंस को एक साथ डालना चाहते हो तो उनको, उन कंडीशंस को सेपरेट करने के लिए यहाँ पे एंड नाम का एक ऑपरेटर, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ ऑपरेटर। आप इसका यूज़ केस कर भी सकते हो, नहीं, लेकिन जब कंडीशन ज़्यादा होंगी तो आपको उस हिसाब से एंड, जब आपको कंडीशंस को सेपरेट करना है तब आपको एंड की यूज़ केस करनी पड़ेगी, राइट। तो ये हो गई ऑपरेटर के ऊपर बात। और फिर नेक्स्ट आएगी मेरी कंडीशंस, नेक्स्ट आएगी मेरी जो भी कंडीशंस है। तो कंडीशंस में मैं पहले सिंटैक्स को डिफाइन कर देता हूँ, उसके बाद आपको डेप्थ में बताऊंगा क्या क्या चीज़ें किस चीज़ को रिप्रेजेंट करती है। यहाँ पे लिखता हूँ min width for an instance, मैं लेता हूँ अपनी 768 पिक्सल, कुछ भी रैंडम वैल्यू ले लिया, ठीक है, कुछ भी रैंडम वैल्यू है, ये कुछ डिफाइन नहीं है, ये होगी मेरी कंडीशन। और दोबारा से लिखता हूँ एक ऑपरेटर, मैं चाहता हूँ एक और कंडीशन वैल्यू हो, वो होगी मेरी मैक्स विथ, वो होगी मेरी मैक्स विथ, ठीक है। अभी के लिए इसको नहीं लिखते, अभी के लिए मैक्स विथ को इग्नोर करते हैं, इसको हम प्रैक्टिकली जब करेंगे उसमें इंप्लीमेंट करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पे हमने चार जो स्ट्रक्चर है सिंटैक्स की बात कर ली, यहाँ पे लिखता हूँ सिंटैक्स, तो ये होगी मीडिया क्वेरीज की सिंटैक्स बेसिकली। तो पहला होगा हमारा कीवर्ड जो कि होगा मीडिया का, हमें लिखना पड़ेगा जिसके थ्रू पता चल सके कि ये कोई मीडिया क्वेरी है, इसको इस कंडीशंस के हिसाब से उस टाइम पे ट्रिगर कर दो, ठीक है। तो ये है कीवर्ड। और यहाँ पे मीडिया टाइप, मीडिया टाइप में और भी टाइप्स हैं, मीडिया टाइप में और भी टाइप्स हैं, जैसे कि बात करूं तो वो हो गई एक, तो हमने यहाँ पे लिख लिया हमारी स्क्रीन। स्क्रीन क्या है, जो कि हम यूज़ करते हैं मोबाइल फ़ोन्स की जो स्क्रीन है, डिस्प्ले है, जो व्यू पोर्ट है, या फिर डेस्कटॉप है, लैपटॉप है, टैबलेट है, इन सभी को हम अंडर कैटेगरी लाते हैं स्क्रीन। कुछ है प्रिंट करके भी, प्रिंट भी बेसिकली, बेसिकली एक स्टाइल शीट को प्रिंट करने के लिए, तो हार्ड कॉपी हो गया उन सब चीज़ों के लिए। और फिर दूसरी हो गई हमारी ऑल, ऑल जो कि डिफ़ॉल्ट रहता है ऑल, अगर हम स्क्रीन मेंशन नहीं करेंगे तो ऑल आ जाएगी, मतलब इन दोनों की प्रॉपर्टी के ऊपर लग जाएगी। तो मैं चाहता हूँ यहाँ पे स्क्रीन ही रहे, तो बे-, बेसिकली हम मेजरली स्क्रीन का ही यूज़ केस करेंगे, हमारा यूज़ केस स्क्रीन पे ही रहेगा, तो यहाँ पे मैं स्क्रीन का ही लिख देता हूँ। दूसरा आएगा हमारी एंड ऑपरेटर। उसके बाद आते हैं कंडीशंस। तो कंडीशंस में क्या लिखता हूँ, जब भी मेरे डिवाइस की मैं कंडीशन कुछ भी कंडीशन लिख सकता हूँ, जैसे कि मेरी डिवाइस की अगर मोबाइल फ़ोन की बात करें और फिर एक डेस्कटॉप की कंपैरिजन में करें, तो यहाँ पे हमें बात साफ है कि हम कंपेयर कर रहे हैं विड्थ के हिसाब से, इसकी विड्थ कम है, इसकी विड्थ ज़्यादा है, तो हम इसे सी एस एस स्टाइलिंग करने के लिए हम इसको विड्थ के हिसाब से ट्रिगर करेंगे। आप चाहते हो तो आप हाइट के हिसाब से भी आप ट्रिगर कर सकते हो, राइट। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ मिन विड्थ, और फिर मैं कहता हूँ कि जब भी 768 पिक्सल है ना मिनिमम विड्थ, उससे नीचे जो भी विड्थ होगा उसके लिए कुछ पर्टिकुलर स्टाइलिंग मैं लिख देता हूँ। इस कंडीशन के लिए करली ब्रेसेस में मैं कुछ स्टाइलिंग यहाँ पे लिख देता हूँ, यहाँ पे कुछ स्टाइलिंग आ जाएगा इसके लिए। और फिर जब भी ये मेरी डिवाइस की व्यू पोर्ट इससे कम होगी, मतलब मिनिमम विड्थ, मिनिमम विड्थ इतनी होनी चाहिए, सॉरी, तो इससे लेकर जो भी मैक्सिमम होगा, ये है मिनिमम, तो 768 पिक्सल के बाद जितने जो भी, जो भी कुछ साइज आएगा मेरे डिवाइस के व्यू पोर्ट का, उस हिसाब से ये स्टाइलिंग ट्रिगर हो जाएगा, राइट। तो हमने ये बात देख ली। अगर मैं, मैंने जैसी एक और कीवर्ड की बात कही थी वो है एंड करके दूसरी कंडीशन, आप चाहते हो तो और भी कुछ कंडीशंस लगा सकते हो, 2 3 4 कितने भी लगा सकते हो, नेस्टेड भी कर सकते हो, लेकिन हमारा बेस, बेसिक यूज केस इन्हीं से ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। इनसे हम बेसिक Responsiveness आराम से अचीव कर सकते हैं। यहाँ पे एक रैंडम वैल्यू ले लेता हूँ 1024, तो मेरी मैक्स विड्थ होगी 1024। तो इसकी मीनिंग क्या है यहाँ पे, what is the meaning of this syntax now? So this means that I have my minimum width to be 768 pixel and maximum width between 1024 pixel. That is कि मुझे इसके बीच की रेंज में जब भी कोई डिवाइस की व्यू पोर्ट होगी उसके लिए मुझे ये वाली स्टाइलिंग को ट्रिगर करना है। तो यहाँ पे ये मीन करते हैं, ठीक है। थोड़ी सी थियरी की बात हो गई, अभी हम चलते हैं प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करके देखते हैं, राइट। तो यहाँ पे आता हूँ मैं अपनी साइट पे और फिर यहाँ पे फॉर एन इंस्टेंस मैं ले लेता हूँ एक डिव, इसको मैं लिख देता हूँ, इसको यहाँ पे मैं लिख देता हूँ ये डिव रहने दो। और यहाँ पे डिव की स्टाइलिंग में हम क्या करते हैं, यहाँ पे स्टाइलिंग में सबसे बॉटम में लिख लीजिए कि यहाँ पे मीडिया क्वेरीज, आप कहीं पे लिख सकते हो लेकिन बॉटम पे लिख देता हूँ। ये होगी मेरी मीडिया का कीवर्ड और फिर मीडिया का टाइप लिख देता हूँ जो कि होगी स्क्रीन। स्क्रीन लिख दिया। उसके बाद क्या आएगा, मेरा कंडीशन, मेरा ऑपरेटर, ऑपरेटर डिफाइन करेगा। और फिर एंड में मैं लिख देता हूँ मिन, एंड में ब्रैकेट्स में लिख देता हूँ मिन विथ।
मिनिमम विथ क्या होगी, फॉर एन इंस्टेंस यहाँ पे ले लेता हूँ सेवन सिक्सटी एट पिक्सल, और फिर मैं किसके साथ मेरी मैक्सिमम मैं लेना चाहता हूँ, maximum max width, max width ले लेता हूँ थाउजेंड ट्वेंटी फोर पिक्सल। और फिर इस स्टाइलिंग के लिए मैं क्या ट्रिगर करना चाहता हूँ कि इस जगह पे क्या करना, जैसे कि मेरे यहाँ पे मेरे पास एक डिव का बॉक्स है, राइट, यहाँ पे एक डिव पड़ा हुआ है, तो मैं चाहता हूँ कि ये वाली जब भी व्यू पोर्ट आ जाए आप क्या करो, इस डिव की कलर, बैकग्राउंड कलर चेंज कर दो। इसकी सिंपल सा रखता हूँ कि बैकग्राउंड कलर का ही चेंज, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ लाइट, लाइट ब्लू, यहाँ पे लिख देता हूँ लाइट ब्लू, फाइन। तो अभी, अभी आप देखोगे तो ये इस रेंज में है, इसीलिए लाइट ब्लू आ रहा है। अगर मैं इस चीज़ को स्ट्रेच करता हूँ तो मेरा कलर हट गया, क्योंकि ये अब उस रेंज के अंदर नहीं है। अगर मैं इसके नीचे ले जाता हूँ तो अब भी इसकी रेंज में नहीं है, तो ये इन बिटवीन में था। तो जैसे भी आपकी रेंज ट्रिगर होगी ये उस हिसाब से इसकी स्टाइलिंग को ट्रिगर कर देगा, ठीक है। तो ये हमने बेसिक सी ओवरव्यू देख ली। लेकिन एक चीज़ ना काफ़ी जो काफ़ी लोग पूछते हैं कि आप ये अप्रॉक्सीमेट वैल्यूज़ कैसे ले पाते हो, कैसे जज कर पाते हो कि ये डेस्कटॉप के साइज़ है या फिर मोबाइल के साइज़ है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे इंस्पेक्ट पे आता हूँ, इंस्पेक्ट करके यहाँ पे अपने टैब को ऊपर खोल लेता हूँ, इसको एक्सटेंड करके यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे एक मोबाइल का सिंबल है, उससे क्लिक करूँगा तो फिर यहाँ पे मेरे पास ऊपर सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। जैसे कि यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ तो लिखा है कि मोबाइल 320 पिक्सल और फिर यहाँ पे मोबाइल 425 पिक्सल, ऐसे टैबलेट है 768 पिक्सल, डेस्कटॉप है 1024। ऐसे आप, आप यहाँ से अप्रॉक्सीमेट स्टाइलिंग उठा के अपने हिसाब से चीज़ों को मैनिपुलेट करके देख सकते हो, मतलब टेस्ट करके देख सकते हो, ठीक है। ठीक है, तो अभी कुछ क्वेश्चन डिफाइन करता हूँ यहाँ पे। जैसे मैं चाहता हूँ कि मेरे डेस्कटॉप पे हो लाइट ब्लू, जब भी मेरा डेस्कटॉप साइज रहेगा तो कर दो लाइट ब्लू, टैबलेट होगा तो कर दो लाइट पिंक बैकग्राउंड कलर को, और मोबाइल होगा तो लाइट ग्रीन। अगर कुछ भी नहीं हुआ, अगर पता नहीं कुछ बहुत बड़ी स्क्रीन हो सकती है या फिर काफ़ी छोटी स्क्रीन है, तो उसके लिए कर देना लाइट कोरल, ठीक है। तो इन कंडीशंस के हिसाब से डिफाइन करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले मेरा डेस्कटॉप, तो ये होगी मेरी डेस्कटॉप की रेंज, तो यहाँ पे लाइट ब्लू वैसे ही लगा हुआ है। मैं इसको कॉपी करके दोबारा लिखता हूँ और यहाँ पे अपनी मिन विथ मैक्स विथ को चेंज करता हूँ। अपनी मैक्स विथ होगी, पहले था 768 पिक्सल, क्यों यहाँ पे हमने पहले ही मेंशन कर दिया मिन विथ होगी 760 पिक्सल। तो नेक्स्ट जो भी फेस चालू होगा टैबलेट का उसका मैक्स विथ, मतलब उस पॉइंट से चालू होगा, तो मैक्स विथ दे देता हूँ 768। मोबाइल के लिए मैं कर देता हूँ यहाँ पे मोबाइल की एंड पॉइंट, मोबाइल से पहले वाले की, तो टैबलेट के लिए 425 से लेके सिक्स सेवन सिक्सटी एट। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ लाइट पिंक, लाइट पिंक, ठीक है। ये हो गई हमारी टैबलेट वर्जन। नेक्स्ट आएगी हमारी दूसरी सिंटैक्स मैं अगेन डिफाइन करता हूँ अपने मोबाइल के लिए। मोबाइल के लिए या क्या लिखता हूँ, यहाँ पे मैं अपनी मैक्स विड्थ को हटा दूंगा, यहाँ पे अपनी मैक्स विड्थ को हटा दूंगा, क्योंकि अगर 425 पिक्सल से या फिर उससे नीचे जो भी है उन सभी के लिए ऑफकोर्स वो मोबाइल डिवाइस ही होगी, तो उन सभी के लिए मैं एक ही कलर मानता हूँ। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ लाइट ग्रीन, यहाँ पे मैं लिखता हूँ लाइट ग्रीन, ठीक है। ये हमने कर दिया, ये हमने कर दिया। और फिर यहाँ पे रेस्ट, रेस्ट के लिए मैं क्या चाहता हूँ, रेस्ट, रेस्ट के लिए मैं एक डिफ़ॉल्ट एक बैकग्राउंड कलर दे देता हूँ कि कुछ भी आए तो ये कलर संभालेगा। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ लाइट कोरल, यहाँ पे लिख देता हूँ लाइट कोरल, फाइन। तो इससे हमने हमारी स्टाइलिंग को इम्प्लीमेंट कर दिया। अभी इसको रिलोड करते हैं और फिर देखते हैं। तो ये अभी के लिए, अभी के लिए मेरे यहाँ पे आएगा मैक्स विड्थ, यहाँ पे आएगा मैक्स विड्थ। ये हमने गलती की कि यहाँ पे मैक्स विड्थ से नीचे शुरू होगा, राइट, क्योंकि एंडिंग पॉइंट था मिन विड्थ का 425, तो मेरा मैक्स विड्थ 425 है, उसके नीचे जो भी आएगा उन सभी में लाइट ग्रीन। तो ये है मेरी अभी लिए टैबलेट मोड में। अभी मैं इसको करता हूँ एक्सटेंड, अभी मैं करता हूँ इसको एक्सटेंड, तो यहाँ पे कलर बदलिए लाइट पिंक, और करता हूँ तो ये डेस्कटॉप साइज है, और नीचे करता हूँ तो ये हो गई मेरी लाइट पिंक, ये हो गई मेरी लाइट पिंक, ठीक है। इस हिसाब से हमारी काम कर रही है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे आके अपनी डिवाइसेस के हिसाब से देख लेता हूँ क्या क्या कैसे कैसे फंक्शन कर रहा है। तो यहाँ पे आता हूँ, इसको नीचे कर लेता हूँ, ठीक है। इसको नीचे करके यहाँ पे चेक कर लेंगे कि मेरी मोबाइल के लिए लाइट ग्रीन आ रहा है, मेरी दूसरी मोबाइल्स के लिए, और यहाँ पे है मेरा टैबलेट वर्जन। इसको एक्सटेंड करके ये है मेरा टैबलेट वर्जन, लाइट पिंक है। लैपटॉप वर्जन का लैपटॉप वर्जन हो गया मेरा लाइट ब्लू का, उससे अगर बाहर जाता हूँ तो ये हो गया कुछ लाइट कोरल कलर, फाइन। तो हमारे सभी फंक्शनलिटी मीडिया क्वेरीज के काम कर रहे हैं। तो ये बेसिकली एक छोटा सा एग्जांपल था। हम इसके ऊपर जब प्रोजेक्ट्स करेंगे, हम ऑफकोर्स रिस्पॉन्सिव बनाएंगे, तो इन सीएसएस को ट्रिगर करके हम उसमें रिस्पॉन्सिव सारी फंक्शनलिटीज ऐड कर देंगे, राइट। तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much.